तो रिसेंटली मोटो वालों ने एक नया फ़ोन लॉन्च किया था बीस हज़ार रुपये के अंदर। इसकी आपने यूट्यूब पे बहुत सारी ऐड देख ली होगी। इस फ़ोन का नाम है मोटो का जी एटी फोर। क्या इस फ़ोन को आपको लेना चाहिए? पिछले सात दिन से इस फ़ोन को मैं टेस्ट कर रहा हूँ और ये वीडियो में यही आप लोग को बताऊंगा। पहली बार इस चैनल पर हो तो मेरा नाम है प्रभवीर, प्लीज़ सब्सक्राइब करना अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है। देखो पहले बॉक्स कंटेंट देखोगे आपको लगेगा यहाँ पे सब कुछ है, तो हाँ सब कुछ ही आपको मिलता है, कुछ भी आपको अलग से नहीं खरीदना पड़ेगा। लेकिन हाँ काफ़ी ब्रांड्स इस प्राइस में ना आपको प्री अप्लाइड एक डिस्प्ले पे स्क्रीन प्रोटेक्टर देते हैं, मोटो वाले ये नहीं करते हैं, तो आपको पहले दिन ही टेम्पर ग्लास ढूंढना पड़ेगा। तो टेम्पर ग्लास लेना है, उसके अलावा आपको सब कुछ मिलेगा बॉक्स में। अब डिज़ाइन की बात करते हैं तो हाँ हर दूसरा मोटो का फ़ोन एक ही जैसा दिखता है, स्पेशली कैमरा मॉडल तो इनका एक ही जैसा हो चुका है। लेकिन हाँ इसे आप इस तरीके से देख सकते हो जैसे एप्पल वाले कर रहे हैं, जैसे सैमसंग वाले कर रहे हैं, जैसे नथिंग वालों ने इस बार किया है कि हाँ उनके भी सारे फ़ोन एक ही जैसे दिखते हैं, तो कंफ्यूज तो हो जाता है कि भाई कौन सा फ़ोन कौन सा है, लेकिन ये जरूर पहचान लेते हैं कि ये मोटो का ही फ़ोन है और ये सैमसंग का ही फ़ोन है। तो एक डिज़ाइन लैंग्वेज उस ब्रांड की बन जाती है, लेकिन है सिंपल ही डिज़ाइन ये कह सकते हो आप, लेकिन प्रीमियमनेस जरूर हाथ में फील होती है। फ्लैट एजेस हैं, फोन काफ़ी ज़्यादा पतला है और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है। वेट चेक करते हो 170 ग्राम तक पहुंचता है, मजा आएगा यूज़ करने में, बहुत कंफर्टेबल आपको फील होगा। वैसे ही मेरे पास जो कलर है वो वीगन लेदर लेके आता है, बहुत एक प्रीमियमनेस, एक सॉफ्टनेस आपको फील होती है। ये कलर काफ़ी आपको पसंद आएगा। अगर नहीं आ रहा है तो आपको दो कलर और ऑप्शन मिलते हैं, तो उन्हें आप चेकआउट कर सकते हो। वैसे बिल्ड इस फोन की काफ़ी अच्छी रही, पूरा फोन पीछे से काफ़ी सॉलिड फील होता है, कहीं से भी प्रेस नहीं हो रहा, अच्छी बिल्ड लेके आता है। डिस्प्ले में एनईजी ग्लास की प्रोटेक्शन मिलती है, तो डिस्प्ले में भी प्रोटेक्शन है, बट हाँ टेम्पर्ड ग्लास लगाना जरूरी है। वैसे I P fifty to की रेटिंग भी है, तो नॉर्मल वाटर स्प्लैशेस से इस फोन को कुछ नहीं होने वाला। बिल्ड इस फोन की अच्छी है। हाँ वाइब्रेशन मोटर की बिल्ड इतनी अच्छी नहीं है। हैप्टिक्स जो इस फोन के वो काफ़ी आपको बेसिक मिलते हैं, कुछ आपको खास नहीं मिलते, इस चीज़ का ध्यान रख लेना। वैसे डिस्प्ले के अंदर कोई कमी नहीं इन लोगों ने छोड़ी। आपको सामने से एक full H D plus P OLED display मिलती है। बेजल्स इस फोन के कमाल के। कुछ लोग सवाल पूछ रहे थे पी ओलेड और एमोलेड में फर्क क्या है, तो आपको सिंपल एक डायग्राम से समझाता हूँ। जहां पे एमोलेड में ग्लास यूज होता है वहीं पे पी ओलेड में प्लास्टिक यूज होता है, इसलिए P P for plastic kind of कह सकते हो, या इस तरीके से देख सकते हो प्लास्टिक वाली ओलेड। इसके अलावा कोई फर्क नहीं है। बहुत अच्छी क्वालिटी है, डीप ब्लैक्स आपको मिलते हैं, कलर्स थोड़े से पंची साइड है, उतने एक्यूरेट आपको नहीं मिलते, लेकिन हाँ आपको पसंद आएंगे। वन ट्वेंटी हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट है, यूज करने में काफी स्मूथ फील हो रही है। आउटर में लेके जाते हो तेरह सौ निट्स की ब्राइटनेस है, आसानी से यूज कर सकते हो। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है जो कि हर बार और काफी फास्ट काम कर रहा है। अब यहाँ पे एक प्रोसेसर की कमी है, वरना डिस्प्ले में तो कोई कमी नहीं है। वो है कि यूट्यूब में टेन एटी पी से ऊपर वीडियो नहीं जाती, इस चीज का जरूर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है। उसके अलावा डिस्प्ले एकदम कंप्लीट है, इवन वाइड वन एल वन का भी सपोर्ट है, तो नेटफ्लिक्स वगैरह वो सब फुल एच डी में चलते हैं। वैसे इवन एंटरटेनमेंट का और अच्छी तरीके से ध्यान दिया है, आपको दो स्पीकर भी दिए गए हैं जो कि डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट करते हैं, और यहाँ पे इवन स्पेशल ऑडियो का भी सपोर्ट है। सेटिंग्स में साउंड्स में जाके आप उसे भी ऑन कर सकते हो, और Sound Quality बहुत अच्छी है, लाउड है, डिटेल भी आपको अच्छी मिलती है। स्पीकर इतने ज्यादा लाउड है कि बैक पैनल थोड़ा सा वाइब्रेट करता है, जैसे आपको मैं दिखाता हूँ, सिम इजेक्टर टूल मैंने पीछे रखा हुआ है और वो देखो कितना वाइब्रेट कर रहा है। इस टाइम पे ना गाने फुल वॉल्यूम पे चल रहे हैं, तो हाँ थोड़ा सा वाइब्रेट करता है, कवर वगैरह लगाने से थोड़ा सा कम हो जाता है, बट बिना कवर के यूज करोगे थोड़ा सा आपको इरिटेटिंग फील हो सकता है। उसके अलावा Sound Quality तो मस्त है।
अब बात आती है सॉफ्टवेयर की। ये फोन चल रहा है एंड्रॉइड 13 पे, यहाँ पे आपको एक ही मेजर अपडेट मिलेगा, एंड्रॉइड 14 तक ये फोन पहुंचेगा और तीन साल तक सिक्योरिटी अपडेट मिलेगी। ये तीन साल वाला तो काम अच्छा है, लेकिन एक मेजर अपडेट I think और होना चाहिए था, क्योंकि इस प्राइस में दो मेजर अपडेट काफी ब्रांड्स दे रहे हैं। इसके अलावा तो सॉफ्टवेयर बहुत ही मस्त है, एकदम क्लीन है, कोई एड्स नहीं है, कोई ब्लोटवेयर नहीं है, काफी स्टेबल है, एनिमेशन अच्छे हैं, हर चीज रिस्पॉन्सिव फील होती है। एंड वो स्टॉक एंड्रॉइड वाला जो मजा होता है वो यहाँ पे मिल जाता है। बट इस बार स्टॉक एंड्रॉइड के साथ थोड़े फीचर भी ऐड हो चुके हैं। यहाँ पे एक सिक्योर फोल्डर है, इसका काम क्या है, इसमें आप पहले तो फोन से अलग एक पासवर्ड लगा सकते हो, ये काफी अच्छी बात है। फिर इसके अंदर आपको प्लस आइकन मिलेगा, उसके थ्रू आप कोई भी ऐप इसमें ऐड कर सकते हो। अब जैसे मैंने इसमें व्हाट्सएप ऐड कर दिया तो एक बाहर व्हाट्सएप है जो अलग नंबर पे चलेगा और सिक्योर फोल्डर के अंदर जो व्हाट्सएप है वो अलग नंबर पे चलेगा। ड्यूल ऐप्स आप इसके अंदर चला सकते हो, मतलब किसी भी ऐप का आप ड्यूल ऐप क्रिएट कर सकते हो, ये काफी अच्छी चीज है। इवन जैसे इसमें मैंने कैमरा ऐड कर दिया, उस कैमरे से कोई भी फोटो खींचूंगा तो वो सिक्योर फोल्डर के कैमरे में दिखेगी। बाहर वाला जो कैमरा है वो अलग काम करेगा, अंदर वाला कैमरा अलग काम करेगा। बहुत यूजफुल है, इसके बहुत सारी यूसेज है। लेकिन हाँ, स्टॉक एंड्रॉइड के साथ ये चीज अच्छी मिलती है, बट एक मेजर अपडेट ये थोड़ा सा आपको डिसअपॉइंट करता है। अब परफॉर्मेंस के अंदर ज्यादा लोग कंफ्यूज हैं। स्नैपड्रैगन का 695 प्रोसेसर है, L P D R four X RAM है जो कि बारह जीबी आपको मिलती है, U F S two point two की स्टोरेज है जो कि टू फिफ्टी सिक्स जीबी मिलती है। पहले आप इसके स्कोर्स देख लो, स्कोर से थोड़ा बहुत आइडिया मिल जाएगा। इवन स्टोरेज स्पीड्स भी आपको बैलेंस्ड मिलती है। अब अगर आपने किसी और की वीडियो देखी होगी तो कमेंट सेक्शन में काफी लोग बुराई कर रहे हैं इस प्रोसेसर की, तो क्या ये प्रोसेसर बेकार है? ये डिपेंड करता है आपकी यूसेज रिक्वायरमेंट पे। इन सात दिनों में जब भी मैंने कोई ऐप खोला वो काफी जल्दी खुला, फिर जो भी ऐप्स मैंने खोले थे वो रैम में रहते हैं, फिर फटाफट मैंने बैक टू बैक जब भी कोई ऐप खोला वो फटाफट खुलते हैं, कोई अटकता वगैरह नहीं है। बैक टू बैक भी ऐप्स खोलोगे तो भी इस फोन में लैग वगैरह नहीं मिलेगा। तो नॉर्मल मल्टीटास्क में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इवन ये प्रोसेसर गर्म नहीं होने देता फोन को। थ्रोटल टेस्ट भी देखोगे ये फोन ग्रीन में रहता है एंड आपको Heating इश्यूज वगैरह या ओवर Heating इश्यूज वगैरह नहीं मिलेंगे। तो ये प्रोसेसर इस मामले में अच्छा है। किन के लिए प्रोसेसर खराब हो सकता है? जो बहुत हैवी गेमिंग करना चाहते हैं। देखो कैजुअल गेमिंग आप इस पर कर पाओगे क्योंकि ग्राफिक सपोर्ट ही इतना मिलता है। bgmi के अंदर ये स्मूथ प्लस अल्ट्रा सपोर्ट करता है, यानी फोर्टी एफ पी एस। तो कैजुअल स्टेबल गेमिंग इस पर कर सकते हो। जायरो परफॉर्मेंस भी अच्छी है, जायरो के अंदर भी आपको डिले नहीं मिलता। तो ये प्रोसेसर सिर्फ उनके लिए खराब है या इस फोन की परफॉर्मेंस सिर्फ उनके लिए खराब है जिनको हैवी गेमिंग करनी है। उसके अलावा ये फोन नहीं अटकेगा, कैजुअल गेमिंग भी कर पाओगे और ये फोन गर्म भी नहीं होगा। तो इस तरीके का ये प्रोसेसर है। वैसे अभी तक आपको ये वीडियो भी अच्छी लग रही है तो प्लीज लाइक एंड शेयर कर देना, इससे वीडियो थोड़ी बहुत चल जाएगी। अब बात करते हैं कैमरे की, ये इंपॉर्टेंट है ना। फिफ्टी एमपी का मेन कैमरा जो ओ I S लेके आता है, एट एमपी का अल्ट्रा वाइड है। फिफ्टी एमपी को दिन में यूज करोगे तो आपको जूम करने पर डिटेल्स मिलेंगी, लेकिन बहुत ज्यादा डिटेल्स नहीं है। टेक्सचर वगैरह टी शर्ट वगैरह का तो आपको मिलेगा, कहीं कहीं थोड़ी सी मुझे नॉइज फेस हुई। इसके अलावा स्किन टोन्स तो काफी अच्छे हैं। लाइट कंट्रोल भी देखोगे वो भी आपको काफी अच्छा मिलेगा। मोस्टली जितनी फोटोज आपको दिखा रहा हूँ सब में स्काई वगैरह देखो या एचडीआर वगैरह देखो, इसने अच्छा प्रोसेस किया है। इवन यहाँ पे जो पोर्ट्रेट शॉट्स है उसमें एज डिटेक्शन वगैरह भी अच्छा है, तो वहां पे कोई दिक्कत नहीं है। हल्के से कलर ज्यादा बूस्ट कर रहा है, कलर एक्यूरेसी उतनी नहीं है। इसके अलावा आप दिन में इसे यूज कर पाओगे। रात के अंदर भी जूम करके देखते हो आपको डिटेल्स मिलती है, काफी ब्राइट इमेजेस हैं, स्किन टोन्स कलर्स यहाँ भी अच्छे हैं, बस हल्के से कलर्स के अंदर थोड़ा सा आपको बूस्टनेस मिलता है। इसके अलावा तो कोई दिक्कत नहीं है, दिन और रात में यूज कर सकते हो।
अल्ट्रा वाइड जरूर थोड़ा सा निराश करता है, दिन में थोड़ी सी अंडर एक्सपोज हो जाती है फोटोज और डिटेल्स आपको मिलती नहीं, रात में तो बहुत ही ज़्यादा कम डिटेल हो जाती है एंड वाइड एंगल इतना आपको यूजेबल नहीं मिलता। अब सिक्सटीन एम पी का जो सेल्फी कैमरा है वो सरप्राइजिंगली काफ़ी अच्छा काम कर रहा है। पहले तो आपको कलर एक्यूरेसी अच्छी मिलती है, स्किन टोन्स और कलर्स भी अच्छे हैं, यहाँ पे कोई कलर्स वगैरह में बूस्टनेस नहीं है। लाइट कंट्रोल यहाँ पे भी आपको अच्छा मिलता है, स्काई वगैरह ये मोस्टली ब्लू रख लेता है। डिटेल्स वगैरह जूम करके चेक करोगे थोड़ी सी डिटेल कम फील होगी, कहीं कहीं मुझे नॉइज भी मिली थी। वैसे पोर्ट्रेट शॉट्स अच्छे हैं, एज डिटेक्शन वगैरह आपको अच्छा मिलता है। रात के अंदर इसने काफ़ी अच्छा काम किया, काफ़ी ब्राइट है, काफ़ी क्लीन है और अच्छे स्किन टोन्स आपको मिलते हैं। यहाँ पे कलर्स वगैरह में कोई दिक्कत नहीं है। तो हाँ, सेल्फी कैमरा कलर्स के अंदर अच्छा काम कर रहा है। वैसे आप वीडियो बनाते हो तो मेन कैमरे से पहले वीडियो बनाते हो तो सिर्फ ten eighty P sixty F P S का सपोर्ट मिलता है, क्योंकि ये प्रोसेसर इतना सपोर्ट करता है। लेकिन ओ I S होने की वजह से सिक्सटी एफ पी एस के अंदर भी आपको काफ़ी स्टेबल फुटेज मिलती है। दौड़ते वगैरह भी ना तो भी ये कैमरा नहीं हिलेगा। इवन फ्रंट कैमरे से भी आपको सिर्फ ten eighty P thirty F P S के सपोर्ट मिलेगा और यहाँ पे भी आपको काफ़ी स्टेबल फुटेज मिलती है। तो सपोर्ट कम है, सिर्फ टेन एटी पी का ही सपोर्ट है, लेकिन जो वीडियो बन रही है वो काफ़ी स्टेबल बनती है। तो हाँ, कैमरा ऐसा है कि मेन कैमरा दिन और रात में यूज़ कर सकते हो, सेल्फी कैमरा भी दिन और रात में यूज़ कर सकते हो। मेन कैमरा में जरूर थोड़े से कलर बूस्ट है, वाइड एंगल कैमरा आप यूज़ नहीं कर सकते। सारी फोटोज मैंने गूगल ड्राइव में सेव कर दी, आप खुद जाके भी चेकआउट कर सकते हो। अब बात करते हैं नेटवर्क की। नेटवर्क के अंदर भी ये फोन five G plus plus support करता है, वी ओ एन आर सपोर्ट करता है, फोर जी प्लस सपोर्ट करता है, एन एफ सी का भी यहाँ पे सपोर्ट है, इवन ब्लूटूथ 5.1 का भी सपोर्ट है एंड चौदह फाइव जी के बैंड है। One of the most stable five G इस फोन में मैंने टेस्ट किया है। अगर आप कोई भी फाइव जी फोन इस टाइम पे यूज़ कर रहे हो तो देखना फाइव जी पे वो फोर जी पे शिफ्ट होता रहता है बीच बीच में, ये फोन नहीं होता, बहुत कांस्टेंट फाइव जी इस फोन में। वैसे हाँ, काफी लोगों का कॉल रिकॉर्डिंग को लेकर सवाल होता है, तो यहाँ पे गूगल का डायलर है, तो आप कॉल रिकॉर्डिंग पे दबाते हो तो अगले बंदे को पता चल जाता है कि आपने कॉल रिकॉर्डिंग शुरू कर दी है। इस चीज का ध्यान रखना है। आप बैटरी लाइफ को लेकर थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा, आप आराम से सुनना इस चीज को। पाँच हज़ार एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वोल्ट का चार्जर बॉक्स में दिया गया है, जो एक घंटे बीस मिनट लगा देता है इस फोन को जीरो से हंड्रेड चार्ज होने में। तो चार्जिंग टाइम पहले आपको इतना फास्ट नहीं मिलता। अब पहले मैं आपको एक स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, पॉज करके देखना। ये जो बैटरी स्टेट है मैं लगातार फाइव जी पे यूज कर रहा था, गेमिंग भी मैंने की है और पाँच घंटे से ऊपर का स्क्रीन ऑन टाइम भी मिल गया और अभी भी ट्वेंटी फोर परसेंट बैटरी बची है। बैटरी लाइफ लगातार इस फोन को यूज करते रहोगे, कमाल की आपको मिल रही है। लेकिन ये आपको तभी मिल रही है जब आप लगातार यूज कर रहे हो। जैसे पहले दिन तो यार बहुत ज्यादा सरप्राइज हुआ मैं, फाइव जी नेटवर्क मैंने रात भर ऑन करके छोड़ दिया, रात को बैटरी थी फोर्टी टू परसेंट, सुबह जब उठा तो सत्रह परसेंट हो गई, पच्चीस परसेंट का आइडल ड्रेन, ये बहुत ज्यादा होता है। फिर मैंने थोड़े दिन यूज करना शुरू किया कि अडेप्ट हो जाती है बैटरी, तो अराउंड चौथे दिन तेईस परसेंट बैटरी छोड़ी, सुबह जब उठा तो दस परसेंट हुई, तेरह परसेंट का आइडल ड्रेन। तो हाँ, पच्चीस से तेरह पे आ गया क्योंकि अडेप्ट कर ली थोड़ी सी बैटरी, लेकिन अभी भी काफी ज्यादा है। तो हाँ, इस चीज का जरूर ध्यान रखना है कि भाई आइडल ड्रेन फाइव जी के ऊपर तो बहुत ज्यादा है। रात भर अगर नेटवर्क छोड़ने हैं तो आपको फोर जी पे सेलेक्ट करके छोड़ने पड़ेंगे, क्योंकि फोर जी पे इतना नहीं है। फोर जी पे जब मैंने सेलेक्ट करके रात को छोड़ा सिक्सटी फाइव परसेंट, सुबह जब उठा तो सिक्सटी टू परसेंट हुई, सिर्फ तीन परसेंट का आइडल ड्रेन। तो फोर जी के अंदर आपको आइडल ड्रेन नहीं मिलता है, एंड रात भर नेटवर्क छोड़ने तो भाई आपको फोर जी सेलेक्ट करके छोड़ना पड़ेगा। फाइव जी के अंदर तो कई बार ऐसा हो सकता है जैसे दस परसेंट छोड़ के सो गए, तो सुबह आपको ऑफ मिलेगा। ये थोड़ा सा पंगा है, अपडेट के थ्रू ये चीज़ फिक्स हो सकती है। थोड़ा सा आइडल ड्रेन 5G के ऊपर और ऑप्टिमाइज किया जाए, फिलहाल थोड़ा ज़्यादा यहाँ पे मिलता है। अब आखिरी में क्या इस फोन को आपको लेना चाहिए, सारे पॉजिटिव और जो चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए वो मैंने साइड बाय साइड लिख दिए। पहले आपको चार चीज़ों का ध्यान रखना है। यहाँ पे 5G के अंदर आइडल ड्रेन आपको काफी ज़्यादा मिलता है, हैवी गेमर्स के लिए फोन नहीं है। मेन कैमरे के अंदर आपको कलर पुश मिलता है और वाइड एंगल कैमरा उतना यूजेबल नहीं है। एंड ये चार चीज़ों का आपको ध्यान रखना है। उसके अलावा ओवरऑल ये फोन काफी बैलेंस्ड है। अगर उन चार चीज़ों से आपको कोई दिक्कत नहीं है तो ये फोन आपके लिए बना है। होप आप लोग को वीडियो पसंद आई हो। मैं ऐसी सिंपल वीडियोस बनाता हूँ, स्ट्रेट टू द पॉइंट, इधर उधर की बात नहीं, ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो और आप आसानी से डिसीजन ले सको कि आपके लिए फोन बनाए कि नहीं। तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पे करना ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। लाइक एंड शेयर जरूर कर देना अपने दोस्तों यारों पड़ोसियों के साथ। ये वीडियो चलेगी, हम भी चल जाएंगे। अगर आपको कोई सवाल रह गया तो कमेंट सेक्शन में पूछना। मिलते हैं आप लोग से अगली वीडियो में। Thanks for watching and for all.